बहुत समय पहले की बात है, एक हरे भरे तालाब के पास एक बत्तख रहती थी। उसके पंख सफ़ेद और चमकदार थे। वह तालाब में तैरती, पानी में मछलियाँ पकड़ती और अपना समय बड़े ही सुकून से बिताती थी। एक दिन बत्तख के मन में एक बात आई और वह मन ही मन सोचने लगी।
मैं हमेशा इस तालाब में रहती हूँ। मेरी दुनिया बस यहीं तक सीमित होकर रह गई है। क्यों ना आज कुछ नया किया जाए।
उसने उड़ने का मन बनाया और आसमान की ओर अपने पंख फैलाए। कुछ दूर उड़ने के बाद वह एक बगीचे में पहुँची। वहाँ बहुत सारे रंग बिरंगे फूल खिले हुए थे। बत्तख ने कभी इतने सुंदर फूल नहीं देखे थे, इसलिए वह इन खूबसूरत नज़ारे का लुत्फ उठा रही थी। किंतु उसे ये नहीं पता था कि उसके पीछे एक लोमड़ी नज़र रखी हुई थी। बगीचे में एक छोटी चिड़िया भी रहती थी। वह चिड़िया बहुत ही होशियार और चंचल थी। वह लोमड़ी की चालाकी देख रही थी, इसलिए उसने बत्तख से कहा।
तुम इतनी दूर क्यों आई हो? क्या तुम्हारा तालाब छोड़ने का मन हो गया है क्या?
बत्तख ने हँसते हुए कहा,
नहीं, मुझे सिर्फ़ कुछ नया देखना था।
चिड़िया ने उसे बताया कि जीवन में नयापन और विविधता ज़रूरी होती है, लेकिन अपने घर और अपनी जगह का महत्व कभी नहीं भूलना चाहिए।
क्या तुम्हें पता है कि एक लोमड़ी तुम्हारे पीछे नज़र रखी हुई है? इसलिए तुम्हें यहाँ से चले जाना चाहिए।
बत्तख ने चिड़िया की बातों पर गहराई से विचार किया। वह वापस तालाब की ओर लौटी और तालाब की सुंदरता को और भी अधिक सराहने लगी। उसे समझ में आ गया कि उसका तालाब ही उसका असली घर है। इस कहानी से हमें यह सीख मिलती है कि नई चीज़ें देखना और अनुभव करना अच्छा होता है, लेकिन हमें अपनी जड़ों को कभी नहीं।